Major rivers of the world के पार्ट टू में हम पढ़ेंगे important rivers in Europe, South America, North America, Africa, Australia और रिकैप किया जाएगा ना सिर्फ इन कॉन्टिनेंट्स के major rivers का बल्कि पार्ट वन में भी जितने भी हमने रिवर्स डिस्कस किए हैं और लास्ट पे कौन कंट्रीज़ को डिस्कस किया जाएगा जिनमें कोई भी रिवर नहीं है। Important rivers in Europe. Europe में इंपॉर्टेंट रिवर्स कौन कौन से हैं? वो longest river in Europe जो है कि वोल्गा रिवर है। वोल्गा रिवर यहाँ पे देखें कि ये यहाँ से शुरू हो रहा है, सेंट पीटरबर्ग से आगाज़ हो रहा है और ये जाके कैस्पियन सी में आउटफ्लो होता है। वोल्गा रिवर का कहाँ से आगाज़ हो रहा है? सेंट पीटरबर्ग, और ये जाके आउटफ्लो हो रहा है कैस्पियन सी। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी एक ट्राइब्यूटरी मास्को के करीब से गुजरती है। तो मास्को क्या है? ये रशिया का कैपिटल है और ये एग्रीकल्चर के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए भी बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, इसलिए इसके के ज़्यादातर चांसेस है कि इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। Danube river, major river in Europe. दूसरा जो major river है वो दनूब रिवर है जो कि यूरोप में है, जो उसको आप मैप में देख सकते हैं। ये यहाँ से शुरू होता है और जाके ये ब्लैक सी में आउटफ्लो, ये दनूब रिवर ये जा रहा है, ये ब्लैक सी में जाके आउटफ्लो। इसका आगाज़ यहाँ पे देखें, ये जर्मनी से आगाज़ हो रहा है। Important rivers in South America. South America में Amazon है और Amazon के बारे में हमने बड़ी तफसील से पहले पढ़ चुके हैं। मज़ीद ये है कि ये यहाँ से शुरू होता है, इसके बड़े होने की वजह यही है कि इसकी ट्राइब्यूटरीज बहुत ज़्यादा और यहाँ पे या रेन फॉरेस्ट है जिसकी वजह से यहाँ पे। और दूसरा बड़ा जो साउथ अमेरिका में रिवर है वो पराना है। पराना यहाँ पे देखें ये ऊपर से शुरू हो रहा है, यहाँ से शुरू होता हुआ यहाँ पे आके रियो डी प्लाटा के मुकाम पर जो है कि अटलांटिक ओशन में आउटफ्लो हो जाता है। यही रिवर जो है यहाँ से इतना ज़्यादा चौड़ा हो जाता है जिसकी वजह से इसको दुनिया का चौड़ा तरीन वाइडेस्ट रिवर कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है important rivers in North America. North America में हमारे पास दो इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। एक है मिसिसिपी जिसका आगाज़ यहाँ से शुरू हो रहा है, तो ये जाके गल्फ ऑफ मैक्सिको में आउटफ्लो होता है। और दूसरा जो है वो है मिसूरी, जो कि इस मिसिसिपी की एक ट्राइब्यूटरी है। Important rivers in Africa. Africa में जो सबसे इम्पोर्टेंट रिवर है वो लार्जेस्ट है, Nile है, और ये अफ्रीका का सबसे बड़ा दरिया है। और ये ना सिर्फ अफ्रीका का सबसे बड़ा दरिया है बल्कि ये दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है। इसके बाद कांगो, ज़ायर, दूसरा बड़ा जो दरिया है वो कांगो, और कांगो भी कहा जाता है और इसको ज़ायरे भी कहा जाता है, जो कि ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यह इक्वेटर को वह दरिया है जो इक्वेटर को दो दफ़ा क्रॉस करता है। यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ से होता हुआ एक बार यहाँ पे इक्वेटर है, एक बार इसने इक्वेटर को क्रॉस किया, फिर उसके बाद ऊपर जाकर फिर दोबारा यहाँ पे दोबारा इक्वेटर को इसने क्रॉस किया, साउथ ओशन में ये जाके जाता है। Major rivers of Africa, Africa में जो दूसरे इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं वो ज़म्बाजी रिवर है, known for Victoria Fall, crucial for hydro power. इस पे हाइड्रो पावर के अफ्रीका में बहुत ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट लगा हुआ है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसके अलावा ये यहाँ पे जो दुनिया की बेहतरीन रोपेन वाटरफॉल्स हैं इसी दरिया पे एग्जिस्ट करती है, जो कि आप देख सकते हैं नक्शे में, जिसका आगाज़ ये यहाँ से आउटफ्लो होता है और यहाँ से चलता हुआ ये यहाँ पे इंडियन ओशन में आके आउटफ्लो हो जाता है। ये ज़म्बाजी रिवर और इसी पार ही विक्टोरिया फॉल्स है। ऑरेंज रिवर साउथ अफ्रीका में largest river है रिवर और इसमें इसके करीब तरीन जो है वो डायमंड डिपॉजिट्स हैं, डायमंड के हीरे के ज़खायर हैं, जिस वजह से ये बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसको आप यहाँ पे देख सकते हैं नक्शे में। ये यहाँ से ऑरेंज रिवर, ये लेसोथो से इसका आगाज़ हो रहा है, लेसोथो होने के बाद ये अटलांटिक ओशन में जाके गिर जाता है। तीसरा इंपॉर्टेंट जो मेजर रिवर अफ्रीका में वो है Niger, third longest vital for agriculture और ट्रांसपोर्टेशन। ये बहुत ज़्यादा अफ्रीका के एरिया को पानी सप्लाई करता है और ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल होता है। इसको आप मैप में देख सकते हैं। ये जहाँ से गिनिया से आगाज़ हो रहा है, माले से होता हुआ ये आके दोबारा गल्फ ऑफ गिनिया में आउटफ्लो हो जाए। Major rivers in Australia, ये ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट है, इसके पांच पार्ट हैं और इस पांच पार्ट्स में ये जो वाला है न्यू साउथ वेल्स, इस स्टेट में सबसे ज़्यादा दरिया पाए जाते हैं। बाकी में जो है वो डेजर्ट है या दीगर पोर्शन है। इसको जूम करके ये कहा जाता है, ये जो है इसमें एक डार्लिंग रिवर है और दूसरा मुरे रिवर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी इसके ऑस्ट्रेलिया के इम्पोर्टेंट सिटी हैं वो भी कोस्टल एरिया में, सिडनी है, कैनबरा है, मेलबोर्न है, एडिलेड है, ये तमाम के तमाम जो भी इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं इसके, ये कोस्टल एरिया में रीजन्स में एग्जिस्ट करते हैं, क्योंकि बाकी में इतना ज़्यादा जो एटमॉस्फेयर है वो सूटेबल नहीं है। ये डार्लिंग रिवर है और ये मुरे रिवर है। ये इम्पोर्टेंट दो दरिया जो हैं ये ऑस्ट्रेलिया में एग्जिस्ट करते हैं। और ऑस्ट्रेलिया के किस पार्ट में? न्यू साउथ वेल्स में। रियो डी प्लेटा के बारे में, जिसके बारे में हमने पढ़ा था कि ये वाइडेस्ट रिवर है। ये पराना ऊपर से रिवर आ रहा है, पराना के आगे ट्राइब्यूटरीज मज़ीद इकट्ठी हो जाती हैं, तो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा चौड़ा हो जाता है। इसकी चौड़ाई कितनी हो जाती है? तकरीबन 200 किलोमीटर, ये वाला एरिया जो है अर्जेंटीना में। तो इसको दुनिया का चौड़ा तरीन दरिया भी कहा जाता है, जो इसको हम रियो पराना वगैरह ये इसकी ट्राइब्यूटरीज हैं, गल्फ भी कहा जाता है, लेकिन ये है कि ज़्यादातर इसको दरिया भी कहा जाता है। Major river, additional information about major river for competitive. इन दरियाओं के अलावा जो है कि competitive exams में जो साबका पेपर में ppsc, fpsc और upsc के जितने भी कॉम्पिटिटिव के एग्ज़ाम्स हैं उनमें इन रिवर्स के बारे में लाजमी तौर पे क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि है इंडस रिवर है, गंगज रिवर है, यूफ्रेट टिग्रस रिवर है, मुरे डार्लिंग रिवर है, जम्बासी रिवर है, ऑरेंज रिवर है और नाइजर रिवर है। इनके बारे में हमने पिछली स्लाइड्स में बड़ी तफसील से पढ़ लिया है। अगर कोई आपका पॉइंट मिस है तो आप इस वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हैं। दुनिया के जितने भी बड़े बड़े बेहतरीन दरिया थे उनके बारे में पढ़ा था। अब यह है कि दुनिया में क्या ऐसे भी कोई कंट्रीज़ हैं जहाँ पे दरिया एग्जिस्ट ही नहीं करते? हाँ, दुनिया में उन्नीस ऐसे कंट्रीज़ हैं जिनमें दरिया एग्जिस्ट ही नहीं करते। उसकी वजह यह है कि उनका जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ज़्यादा ड्राई है, वहाँ पे परसिपिटेशन बारिश वगैरह नहीं होती, या फिर दूसरी वजह यह है कि वो इतने छोटे हैं, आइलैंड टाइप हैं या इतनी छोटी स्टेट्स हैं कि वहाँ पे दरिया नहीं है। इस वजह से उनको विदाउट रिवर कंट्रीज़ माना जाता है। अफ्रीका में हमारे पास कॉमरस जिबूती है, लीबिया है, मॉरिशस है। ओशिनिया में, ओशिनिया क्या है? ओशिनिया एक रीजन है, आइलैंड्स का एक रीजन है जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है और पैसिफिक के बहुत सारे जो आइलैंड्स हैं वो इसमें शामिल हैं, उनको शामिल करके ओशिनिया कहा जाता है। उस रीजन में जो है किरिबती, नोरो, तोंगा और टुवालू, इन कंट्रीज़ में दरिया नहीं है। इसी तरह एशिया में Bahrain, Kuwait, Maldives, Oman, Qatar, Saudi Arabia, United UAE और यमन, इन ममालिक में दरिया नहीं है। एशिया में Bahrain, Kuwait, Maldives, Oman, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन, इन ममालिक में दरिया नहीं है। ये खुश्क कंट्रीज़ है। यूरोप में माल्टा है, कॉन्गो है और वेटिकन सिटी, इनके बारे में जो है कि क्वेश्चन आ, आ चुका है। माल्टा क्या है? एक जजीरा है। मोनाको ये दूसरी छोटी स्टेट है। वेटिकन सिटी ये दुनिया का सबसे छोटा कंट्री है। ये था हमारा रिवर्स के मुतल्लिका लेक्चर्स। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।